Hello friend, welcome to friendspreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास फोर्थ की EVS की बुक लुकिंग अराउंड से chapter 18 Too Much Water Too Little Water. इस चैप्टर का यह है सिक्स्थ पार्ट। इससे पहले मैंने आपको इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट से लेकर के मैंने आपको फिफ्थ पार्ट तक सारा कंप्लीट करवा दिया है। उम्मीद करता हूं आपने वो सारी वीडियो जरूर देखी होगी जिसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 34 तक कंप्लीट कराया था, यानी हम लोग यहाँ तक कंप्लीट कर चुके हैं। और ये नेक्स्ट टॉपिक आपका फाइंड आउट एंड राइट, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर 35 ऑनवर्ड अब स्टार्ट होने वाला है। चैनल friendspreparation पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। इसके अलावा अगर आपने कोई भी वीडियो क्लास फोर्थ की मिस कर दी है, सब्जेक्ट वाइज आप सारी वीडियो देख सकते हैं क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट में जाकर के। तो friendspreparation के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के EVS के प्लेलिस्ट में आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। इसी तरह मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है जहां पे आप वो सारी वीडियो देख सकते हैं। अभी हम लोग करने जा रहे हैं इसके क्वेश्चन नंबर 35 ऑनवर्ड। तो थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है how many boys and girls are there in your school. देखो प्रीवियस जो हमने पार्ट किया था उसके अंदर मैंने अपने स्कूल के बारे में आपको बताया था कि मेरे स्कूल में अराउंड 4000 से भी ज्यादा बच्चे स्कूल में हैं। ठीक है, अब अगर मैं इस क्वेश्चन का अगर आंसर करना है तो रफली मैं ये मान के चलता हूँ कि मेरे स्कूल में अगर गर्ल्स की बात करें वो भी अराउंड थ्री फोर थाउजेंड का अगर हाफ कर ले, लगभग लगभग आप ये कह सकते हो 2000 के आसपास गर्ल्स हैं और 2000 के आसपास ही बॉयज हैं। तो वो नंबर मैंने यहाँ लिख दिए। इसी तरह आप लोग क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए अपने टीचर्स की हेल्प ले सकते हो, उनसे पूछ सकते हो कि सर हमारे स्कूल में total number of boys girls कितने हैं। ठीक है, तो वो आपको ये इन्फॉर्मेशन दे देंगे, आप लिख सकते हो। या फिर आप खुद भी अंदाजे से भी इसका आंसर लिख सकते हो कि सपोज कर, करो कि अगर आपका छोटा स्कूल है तो अराउंड 1000 स्टूडेंट होंगे, तो 1000 का मतलब ये है कि 500 गर्ल्स होंगे, 500 बॉयज होंगे। ठीक है, ऐसे एक अप्रोक्सीमेटली आप आंसर लिख सकते हो। एक्यूरेट नंबर अगर आपको पता करना है तो आप टीचर्स की हेल्प ले सकते हो, अदरवाइज आप रफली भी इसका आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट अब उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 36। 36 क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है how many toilets are there for girls and how many for boys. तो टोटल नंबर ऑफ टॉयलेट्स के बारे में पूछा जा रहा है। ये तो आप लोग स्कूल की बिल्डिंग में पूरा एक चक्कर लगा करके काउंट करके भी लिख सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे स्कूल में अराउंड 40 टॉयलेट्स से भी ज्यादा हैं, तो 40 का मतलब ये है 20 गर्ल्स के लिए है और 20 बॉयज के लिए। तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। इसके अलावा आप स्कूल बिल्डिंग के चक्कर लगा के भी काउंट कर सकते हैं कि number of toilets for boys कितने हैं और number of toilet for girls कितने हैं, वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 37। इस क्वेश्चन में आपको आंसर राइटिंग करनी है जिसमें पूछा जा रहा है if there are no taps Who brings the water for the toilet, from where does water have to be brought. अब इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि सपोज कभी ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाए कि आपके स्कूल में जो टॉयलेट है वहां पे पानी ना आए, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करोगे, किसकी हेल्प लोगे, कौन पानी आपको ला के देगा, इस तरह की चीजें आपसे पूछी जा रही है। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आप सिंपली कर सकते हो, जो भी आपके स्कूल में जो भी सपोर्टिंग स्टाफ होते हैं, जो क्लीनिंग वर्क करते हैं, अंकल आंटी जो होते हैं, आप उनकी हेल्प ले सकते हो। तो इसके आंसर में आप इस तरह से लिख सकते हो थर्टी सेवन के आंसर में, if there are no taps then students are suppose to tell the cleaning staff. जो भी क्लीनिंग स्टाफ है, आप लोगों को क्या करना होता है, उनको बताना होता है कि अंकल आंटी हमारे वॉशरूम में, हमारे टॉयलेट में पानी नहीं आ रहा है या टैप में प्रॉब्लम है, या फिर आप अपने टीचर्स को भी बता सकते हो, है ना, तो आप उन्हें इन्फॉर्म कर सकते हो। तो जो भी सपोर्टिंग स्टाफ होंगे यानी जो क्लीनिंग स्टाफ होंगे वो क्या करेंगे, आपके लिए पानी लेके आ जाएंगे किसी और टॉयलेट से या किसी और फ्लोर पे। सपोज कर लो फर्स्ट फ्लोर पे नहीं आ रहा है तो ग्राउंड फ्लोर या सेकंड फ्लोर से पानी लाया जा सकता है। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, जैसे आपने थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन आपने कंप्लीट कर लिया ये वाला, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है और थर्टी एट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है who keeps the place clean. जो आपके स्कूल में जितना भी एरिया है उन सारी जगह को क्लीन कौन करता है। देखो इस तरह का क्वेश्चन बहुत बार इस चैप्टर में आया हुआ है। आई थिंक ये थर्ड टाइम से जब इस तरह का क्वेश्चन आ रहा है आपके लिए कि भाई वॉशरूम कौन क्लीन करता है, स्कूल कौन क्लीन करता है, या फिर क्लासरूम कौन क्लीन करता है। तो इन सब का आंसर सेम है, जो भी क्लीनिंग स्टाफ है आपके स्कूल के अंदर वो आपको स्कूल को क्लीन करते होंगे। तो मैं यहाँ पे आंसर लिख देता हूँ, the place is kept clean by the cleaning staff. जो भी क्लीनिंग स्टाफ है वो क्लीन करते हैं। कभी-कभी आप लोग भी स्वच्छ विद्यालय अभियान के तहत आप लोग भी विद्यालय को क्लीन करते हो, तो आप लोग लिख सकते हो कि student of the school also clean, clean the place. तो जो भी स्कूल के जो बच्चे हैं वो भी क्लीन करते हैं, ठीक है, टीचर स्टूडेंट सब लोग मिलकर भी क्लीन करते हैं, तो आप वो भी अपने आंसर में लिख सकते हो। लेकिन रेगुलर बेसिस पे कौन करता है, जो क्लीनिंग स्टाफ होते हैं वो रोज को रोज करते हैं, आप लोग तो कभी कभार करते होगे, है ना। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का भी आंसर लिख सकते हो। जैसे थर्टी एट क्वेश्चन आप कंप्लीट कर लेते हो तो आपका ये जो टॉपिक है फाइंड आउट एंड राइट, ये टॉपिक भी आपका कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए, अ, नेक्स्ट टॉपिक जो है, अ, टॉक अबाउट इट, ठीक है, और इसमें है जैसे क्वेश्चन नंबर आपके लिए थर्टी नाइन, थर्टी एट क्वेश्चन आप कर चुके हो, तो अब ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है what can be done to to keep the toilet clean. जो टॉयलेट वगैरह है, जो वॉशरूम है, उसको क्लीन करने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए, किस तरह से क्लीन होता है, इस चीज के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो वन सेंटेंस या टू सेंटेंस में आप इसका आंसर लिख सकते हो। जैसे अभी क्वेश्चन है, first of all you have to write the complete question, then you will write the answer. तो आंसर आप इस तरह से लिख सकते हो, by flushing properly every time one uses the toilet, कि जब भी आप वॉशरूम में जाते हो उसे कंप्लीट यूज कर लेते हो तो जो फ्लशिंग होता है उसके अंदर जो एक होता है जो प्रेस करते हो जिसमें से पानी आता है, तो उस चीज को यानी कि फ्लश को जरूर यूज करना चाहिए सभी को, ठीक है। जब आप फ्लश यूज करते हो तो वो क्लीन हो जाता है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो कि जो स्कूल में जो भी अंकल आंटी होते हो, आपने देखा भी होगा, वो लोग क्या करते हैं, डेली क्लीन करते हैं इसे, यानी कि आप कह सकते हो कि वॉशरूम वगैरह को क्लीन करने, टॉयलेट वगैरह क्लीन करने का सबसे पहला काम तो ये, जो भी इसे यूज करें वो इसे फ्लश करेगा, और जो क्लीनिंग स्टाफ है वो डेली बेसिस पे इसे सफाई करे। तो आप इसके आंसर में लिख सकते हो, by flushing properly every time one uses the toilets and washing the toilets on daily basis. Daily basis पे हमें इसे क्लीन भी करते रहना चाहिए। जैसे हम लोग घर में क्या करते हैं कि भाई जब भी वॉशरूम यूज करते हैं, वॉशरूम जाते हैं, उसके बाद हम पानी वगैरह डालते हैं, फ्लश करते हैं, और डेली बेसिस पे जब भी घर में सफाई होती है, ठीक है, तो उसमें भी सफाई होती है। इससे क्या होता है कि हाँ, ये सारी चीजें मतलब हाइजीनिक रहती है और आपको कोई डिसीज वगैरह भी नहीं होती। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 40, और फोर्टी क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है what can each of us do for this, कि हम लोग इस काम को करने में किस तरह से हेल्प कर सकते हैं। वी का मतलब यहाँ पे आप लोग हैं, या अस जो लिखा हुआ है, it means ये किसके बारे में पूछा जा रहा है, स्टूडेंट्स के बारे में पूछा जा रहा है कि स्टूडेंट किस तरह से हेल्प कर सकते हैं इसको क्लीन रखने में। तो जब भी आप वॉशरूम जाते हैं तो आपने क्या करना है, सिंपली इसे फ्लश करना है। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो we can flush them properly every time after using the toilets, कि जब भी आप टॉयलेट यूज करते हो उसके बाद आपको सबसे जरूरी काम क्या करना है भाई, फ्लश करना है, और हैंड वॉश तो करना ही होता है, ठीक है। तो हैंड वॉश भी जरूर करना है आपको, ये दोनों काम जरूर करना है आपको, जिससे आप टॉयलेट भी क्लीन रख सकते हो और अपने आप को भी क्लीन रख सकते हो, ठीक है। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 41। 41 क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है have you seen toilets at bus stand और रेलवे स्टेशन, क्या आपने कभी बस स्टैंड के आसपास और रेलवे स्टैंड के आसपास क्या आपने टॉयलेट्स वगैरह देखे हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। डेफिनेटली आपने कभी ना कभी तो ट्रेवल किया होगा, बस से भी किया होगा और, और रेलवे से भी किया होगा। तो ट्रेन बस जहां से भी आपने ट्रेवल किया है तो वहां पे जहां पे स्टेशन या स्टैंड होता है तो वहां पे आपने देखा होगा टॉयलेट वगैरह होते हैं, किस कंडीशन में होते हैं ये भी, ये भी आपसे पूछा जा रहा है। तो जैसे यहाँ बोला जा रहा है how they are different from the toilet at home, कि हमारे घर में या हमारे स्कूल में जिस तरह के वॉशरूम या टॉयलेट होते हैं उसके कंपैरिजन में जो रेलवे स्टेशन पे या बस स्टैंड पे होते हैं उन, उनके बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या डिफरेंट होते हैं, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले इस क्वेश्चन को नोट करोगे और फिर अपने बारे में अपनी इन्फॉर्मेशन दोगे कि हाँ सर हमने देखा हुआ है। तो आप ये आंसर किसमें लिख सकते हो, यस बोल करके लिख सकते हो। डेफिनेटली ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने जरूर देखा होगा। तो आप आंसर क्या लिखोगे, यस लिख दोगे पहले। उसके बाद आप लिख सकते हो कि भाई कि किस कंडीशन में होते हैं। They are not kept as clean as one in our school and home, कि वो इतने क्लीन नहीं होते हैं जिस तरह की क्लीन हमारे स्कूल में होते हैं और हमारे घरों में होते हैं, क्योंकि उनको सफाई करने वाला तो एक आदमी होता है, ठीक है, और यूज करने वाले पता नहीं कितने लोग होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, हजार लोग होते हैं, तो उसके लिए भी इजी नहीं होता। एक तो ये भी होता है और दूसरा ये लोग ढंग से क्लीन भी नहीं करते हैं, तो इस तरह की भी प्रॉब्लम है। लोग फ्लश भी यूज नहीं करते हैं। तो जब भी आप वॉशरूम में जाएं, कहीं पे भी जाएं, फ्लश जरूर यूज करें। अगर हाइजीनिक नहीं है, साफ सुथरा नहीं है तो उस तरह के टॉयलेट को आप यूज ना करें। इससे क्या होगा, आपको कोई ना कोई डिजीज भी हो सकती है। ठीक है, तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको अपनी लाइफ में भी अप्लाई करना चाहिए। अब देखो, जैसे आप ये वाला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 41 कंप्लीट करते हैं तो आप ये जैसे आपने पहले ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया था तो उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो है ये भी आपका दोनों टॉपिक यानी टॉक अबाउट इट ये भी कंप्लीट हो गया, और इसके अलावा ये जो टॉपिक है फाइंड आउट एंड राइट ये भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट जो है एक ग्रुप थर्ड को जो एक्टिविटी, जैसे एक काम दिया गया था, आपने अगर स्टार्टिंग से वीडियो फॉलो की है तो आपको याद होगा इसमें ग्रुप वन बना था, ग्रुप टू बना था और ग्रुप थ्री बना था, ये एक्टिविटी थी। तो थर्ड ग्रुप वालों को भी एक काम दिया गया, जिसे हम लोग ऐसा करते हैं कि ये वाला जो क्वेश्चन फोर्टी वन है तो इसको हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कंसीडर कर लेते हैं। ठीक है, क्या है पढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बेसिकली है क्या कि आपको एक टेबल इस तरह से ड्रॉ करना है, एक चार्ट बनाना है, या ए फोर साइज पीस पे भी आप इस काम को कर सकते हैं, और इसमें अपनी क्लास की इंफॉर्मेशन अपने फ्रेंड्स वगैरह से पूछ के लिख सकते हो। जैसे आपकी क्लास में कोई ऐसा बच्चा है जिसे डायरिया या लूज मोशन की प्रॉब्लम है तो होती है अक्सर, तो उनके नाम आप लिखोगे। जिन बच्चों को वॉमिटिंग वगैरह होती है उनके नाम आपको इसमें लिखने हैं, और जिन बच्चों को लूज मोशन एंड वॉमिटिंग दोनों ही होता है उनके नाम यहाँ पे लिखोगे इस कॉलम में। उसके बाद किसी को किसी का यूरिन वगैरह जो है वो येलो आता है या इसका स्किन येलो होता है या उनको फीवर वगैरह आता है, उन बच्चों के नाम आपको यहाँ लिखना है। और वो बच्चे जिनके पेट में हमेशा दर्द ही रहता है, भाई जब देखो हर दूसरे दूसरे तीसरे दिन के बाद पेट में दर्द रहता है यानी कि स्टमक एच होता है, उन बच्चों के नाम आप यहाँ पे लिखोगे और इस टेबल को कंप्लीट करोगे। इसी के बारे में जैसे यहाँ बोला भी गया है, talk with the children in your class and fill the table given below. In the last few month how many children in the class have suffered from any any of these diseases कह सकते हो। Write the name of the children in the correct column, और उसके अकॉर्डिंग आपको करेक्ट कॉलम में लिखना है। इसके अलावा आप ये चीजें जो टॉपिक है टीचर्स से या अपने फ्रेंड से डिस्कस करके भी कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे जैसे है, सपोज मैं किसी किसी बच्चे का नाम लिख देता हूँ कि सपोज आपकी क्लास में कोई बच्चा राम है, उसे भी डायरिया लूज मोशन की प्रॉब्लम है, तो यहाँ नाम लिख दोगे राम, सोल्यूशन लिखने के यानी कि आंसर लिखने के बाद। और उसी तरह और कोई बच्चा है श्याम मान लेते हैं कि श्याम एक बच्चा, उसे भी ये प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह हर बच्चे का नाम आप लिख सकते हो जिनको डायरिया लूज मोशन की प्रॉब्लम होती है। तो ये क्वेश्चन आप खुद से भी कर सकते हो, ज्यादा मुश्किल नहीं है। वोमिटिंग की प्रॉब्लम अगर किसी को होती है, जैसे मान लो कोई बच्ची है नेहा आपकी क्लास में बहुत वोमिटिंग करती है, उसका नाम यहाँ लिख सकते हो। कोई बच्चा जिसे लूज मोशन और वोमिटिंग दोनों होती है, ठीक है, यानी मान लो कोई किरण कोई बच्चा है जिसे भी हर तरह की प्रॉब्लम होती है, यहाँ लिख सकते हो। किसी को फीवर वगैरह, येलो फीवर वगैरह आता है, ठीक है, तो उस बच्चे का नाम सपोज कर लो कोई बच्चा है रोहित नाम मान लेते हैं, तो उसका नाम आप यहाँ लिख सकते हो। और इसी तरह किसी को पेट में दर्द रहता है हर देखो, तो उस बच्चे का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो इस तरह से आप इस पूरे कॉलम को कंप्लीट कर सकते हो। अभी मैंने एक एक बच्चे का या दो बच्चों का नाम लिखा है, आप चाहो तो ज्यादा बच्चे के नाम भी इसके अंदर लिख के अपना आंसर कंप्लीट कर सकते हो। पांच बोला गया, जरूरी नहीं कि पांच लिखने, तीन चार भी लिखने से हो जाएगा।
अच्छा, जैसे आप ये सारे क्वेश्चन कर लेते हो 42 क्वेश्चन, तो आपका ये जो चैप्टर है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। बस एक छोटी सी स्टोरी और रहती है आपकी इसमें लास्ट बिल्कुल एंड में, क्वेश्चन आंसर के एकदम एंड में आप देखोगे एक स्टोरी है जिसका टाइटल है चिल्ड्रन शो द वे। इसके अंदर पूरा चैप्टर, पूरे चैप्टर कंप्लीट करने के बाद एक छोटी सी स्टोरी और रह जाती है जिसे आपको पढ़ना है खुद से। यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ कि ये जो too much, too little water too much water का जो चैप्टर का ये जो लास्ट में एंड में जो स्टोरी, इसका एक समरी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बेसिकली है क्या, ये स्टोरी जो है कर्नाटका, जो कि हमारे कंट्री में साउथ में एक स्टेट है, वहां की स्टोरी है। इस स्टोरी में होता क्या है कि एक विलेज है इस स्टेट के अंदर जिसका नाम है हॉलगुंडू, और उस स्टेट में क्या है कि विलेज के अंदर एक प्रॉब्लम होती है कि वहां पे पानी वगैरह की प्रॉब्लम होती है, लोगों को प्रॉपर पानी वगैरह नहीं मिल पाता। और जब बरसात वगैरह आते हैं उसी टाइम ही उनके कुएं वगैरह में पानी रहते हैं, बाकी टाइम उनके कुएं में कोई पानी वगैरह नहीं रहता। यानी कहने का मतलब ये है कि वहां पे प्रॉब्लम किस तरह का है, टू लिटिल वाटर की प्रॉब्लम है। देखो जब टू मच वाटर है इट मीन्स फ्लड वगैरह की प्रॉब्लम है, और टू लिटिल वाटर का मतलब यहाँ पे ये समझ सकते हो कि भाई पीने का पानी नहीं है और जो भी बेसिक यूज है उनके लिए प्रॉब्लम होती है। तो उसी प्रॉब्लम को फेस करते हैं वहां की पंचायत जो होती है, वो सोचते हैं क्या करें क्या करें, इस तरह की प्रॉब्लम होती है। तो वहां पे एक ना बच्चों का एक भी एक ग्रुप बना हुआ है, बच्चों का भी एक पंचायत आप कह सकते हो, जिसका नाम है भीम संघ, जिसके अंदर उस विलेज के जो भी छोटे बच्चे होते हैं वो लोग मिलकर के गांव की कुछ ना कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। जैसे ये पा-, पानी की प्रॉब्लम है तो जो विलेज पंचायत होती है तो वो सोचते हैं हम क्या करें, क्या करें, परेशान रहते हैं। तो ये जो बच्चों की पंचायत होती है, बच्चों का जो ग्रुप होता है, वो लोग क्या बोलते हैं कि हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे उनके विलेज के अंदर क्या होता है कि एक, एक टैंक होता है ऊपर, एक हिल की थोड़ा ऊंची जगह पे एक टैंक होता है, और वो क्या होता है गंदा होता है, जिसमें पानी स्टोर कर सकते हैं। जब बरसात वगैरह होता है वहां पे हम स्टोर कर सकते हैं, हाँ, कर सकते हैं, लेकिन वो ठीक ठाक नहीं होता, गंदा सा होता है। तो बच्चे कहते हैं कि ठीक है, हम ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि उस टैंक को हम लोग क्लीन करेंगे और उसमें जो भी पानी वगैरह होगा उसको हम स्टोर करेंगे, ताकि जब भी बारिश वगैरह ना हो तो हम उस टैंक से वाटर को यूज कर सकते हैं। तो जितने भी बच्चे होते हैं सब लोग मिलकर के उसे क्लीन करते हैं और रिपेयर करते हैं। तो गाँव में जो भी एक्सपर्ट लोग होते हैं वो लोग उसकी हेल्प भी करते हैं बच्चों को कि किस तरह से, और फिर वो प्लांटेशन वगैरह भी करते हैं। तो यानी कि ये जो प्रॉब्लम है सब बच्चे मिलकर के सॉल्व करते हैं, और जब भी पानी की प्रॉब्लम हो जाती है तो उस टैंक से यूज करते हैं। ठीक है, तो ये बच्चे ने मिलकर के इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया है, इसलिए आप कह सकते हो इस टाइटल्स को ऑफ द स्टोरी जो रखा गया इसमें चिल्ड्रन शो द वे, कि बच्चों ने एक रास्ता दिखाया किस तरह से पानी की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बड़ा मजेदार स्टोरी है, आप जरूर पढ़ना। और उसके बाद आज तो इस विलेज में कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरह की पानी की, क्योंकि उन बच्चों ने प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। लेकिन आज के टाइम पे इस ग्रुप में जुड़ने के लिए बच्चे क्या करते हैं भाई, हर, हर वो बच्चा जो इसमें मेंबर बनता है वो बहुत खुश होता है, बहुत इंजॉय करते हैं, और बहुत सारी चीजें ऐसी चीजें जो करते हैं जिससे उनको फन होता है और जितना मजा आता है। तो मैं आपको भी कहूंगा कि ये जो भीम संघ जैसे इस विलेज के लोगों ने बच्चों का एक ग्रुप बना रखा है, तो आप भी एक छोटा सा ग्रुप बना सकते हो और आपके एरिया में जो भी छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम है जो आपके लेवल पे सॉल्व हो सकती है, आप सॉल्व जरूर करना, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही है। आपका ये जो Chapter 18 है वो कंप्लीट हो गया है और मैंने आपको सारे क्वेश्चन आंसर आपको कंप्लीट करा दिए। अब इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपको देखनी है Chapter 19 की, ठीक है। प्रीवियस कोई भी वीडियो आपने अगर मिस कर दिए तो चैनल friendspreparation के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके वो सारी वीडियो आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में भी कुछ वीडियो का यानी Chapter 18 की सारी वीडियो का लिंक मैंने दे रखा है। वीडियो को लाइक करना भाई, ठीक है, जिससे मुझ-, मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो लेके आऊं। चलो friendspreparation को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि न्यू वीडियो की नो-, नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। अभी के लिए इतना ही है। कमेंट करके आप बता सकते हो कि नेक्स्ट टॉपिक किस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हो या कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो स्टडी से रिलेटेड जिस पे मुझे वीडियो बनानी चाहिए, वो भी मुझे आप कमेंट में लिख करके बता सकते हो, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.